असलाम अलेकुम रहनातुलाही बरकातु हो कैसे हैं आप सब लोग आज मैं भुट्टी की चाट बना रहा हूं जो मार्किट में मिलती ना बजार में कहीं भी जब हर जगह भुट्टी की चाट मिलती उसको वहें पहले भुट्टे को उबाल ली दो या तीन चीटी लेने के बाद उसको ग्यास को बन कर लेके भाब जाने तक रख लेना अच्छा नरम होता होटा नरम होने के बाद उसकी चाट बना लेना अब इसको बना लेंगे इसके दाने निकाल ली मैं उबालने के बाद दाने निकाल लेके बना ले रहा हूं मेरे चैनल पर नया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें और मेरी डिश कैसे लेगे आप बताएं यह चार्ट बनाई है चार्ट अच्छी और मज़ेदार होती बच्चाओं को भी बहुत पसंद आती है अब इसमें हम दालेंगे यह काली मिर्ज का पोडर नमक यह काला नमक है लाल मिर्ज यह आमचूर है आमचूर का पोडर है अब अगर आपके पास आमचूर नहीं है तो आप नीम्बू कराज दाल लेजिए अब इसमें दालें टमाटा सौस यह दालें से अच्छा देश्ट आता है तमाटा सौस दले से बच्चाओं को भद पसंद आता है अब इसको अच्छे से मेस कर लेना देखें अच्छे से मेस कर ली उट्टे की दाने थंडे ने लेना गरम देना गरम धने से अच्छा टेश्ट अच्छा आता ठाने में में मजा आता अब इसको एक छोटे मतल में निकाल लेंगे इस में आता है हिद्रावाद में होच ज्यादा मिलता है गरम गरम हैता न अच्छा रहता अच्छा देखता लेजिए तयार है भुट्टे की चाट कैसी लगी आप पताईए अल्ला हाफीज कवजब इस्च घरेग JEFF